हेलो दोस्तों, welcome to specialstudy. Friends, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे प्रमुख दिग्गज नेताओं की सैलरी के बारे में। क्या आपको पता है नरेंद्र मोदी कितना कमाते हैं, राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट अमित शाह, राजनाथ सिंह कितना कमाते हैं? अगर आपको नहीं पता है तो आपको इस वीडियो को देखने की ज़रूरत रहेगी, क्योंकि इस वीडियो में हम उन सभी दिग्गज नेताओं की सैलरी के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो बने रहिएगा लास्ट तक। चलिए देखते हैं वन बाय वन, ठीक है, प्रमुख नेताओं की सैलरी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं एक एक करके। पहले अगर हम बात करें प्रेसिडेंट की, ठीक है, तो हमारे भारत के प्रेसिडेंट कौन है? रामनाथ कोविंद, आप सभी जानते होंगे। तो फ्रेंड्स, आपको क्या पता है कि ये कितना कमाते हैं पर मंथ? इस वीडियो में केवल मैं सैलरी की चर्चा कर रहा हूँ। इसके अलावा जो उनको फैसिलिटी मिलती है, जितने भी अलाउंस मिलते हैं, भत्ते मिलते हैं, उनकी बात नहीं कर रहा हूँ। जितने गाड़ी, बंगले, कार मिलते हैं, उनकी बात नहीं कर रहा हूँ। इस वीडियो में केवल मैं सैलरी की चर्चा कर रहा हूँ। तो आप बता सकते हैं कितने पर मंथ कमाते हैं ये? तो राष्ट्रपति की अगर बात करूँ तो राष्ट्रपति कमाते हैं पर मंथ पाँच लाख, ठीक है, पाँच लाख रुपए महीना प्रेसिडेंट को मिलता है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें उपराष्ट्रपति की, जो कि वाइस प्रेसिडेंट, तो हमारे भारत के वाइस प्रेसिडेंट इस समय कौन है? तो इस समय हमारे प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट हैं वेंकैया नायडू, याद रखिएगा। और ये कितना कमाते हैं? तो फ्रेंड्स ये कमाते हैं चार लाख। कितना? चार लाख। आपको मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि मैं केवल सैलरी की बात कर रहा हूँ इस वीडियो में, ठीक है। इसके अलावा जितनी भी फैसिलिटी मिलती है उसको इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ इस सैलरी में। नेक्स्ट अगर हम बात करें राज्यपाल की, गवर्नर की, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि हर स्टेट के अलग-अलग गवर्नर होते हैं। तो इस टाइम पे अगर मैं एमपी के गवर्नर की बात करूँ तो लालजी टंडन है मध्य प्रदेश के, और इनकी अगर सैलरी की बात करूँ तो तीन लाख पचास हज़ार, ठीक है, तीन साढ़े तीन लाख कमाते हैं। वैसे हर स्टेट के जो गवर्नर होते हैं उनका अलग-अलग सैलरी होती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर, जो कि आप जानते हैं कौन है, तो बहुत ही फेमस पर्सनालिटी जो कि है नरेंद्र मोदी इस टाइम पे। इनकी अगर सैलरी की बात करें तो सैलरी फ्रेंड्स वैसे तो कम कमाते हैं, बाकी नाम बहुत ज़्यादा है, ठीक है, एक लाख साठ हज़ार कमाते हैं पर मंथ। क्योंकि कई लोगों को ऐसा लगता है कि नरेंद्र मोदी जो है प्रधानमंत्री है, ये सबसे बड़े हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारे बात करते हैं सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, chief justice of supreme court, ठीक है। तो इस समय कौन है आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स, इस समय है रंजन गोगोई, ठीक है, chief justice of supreme court. तो ये कितना कमाते हैं? तो फ्रेंड्स याद रखिएगा ये कमाते हैं दो लाख अस्सी हज़ार, ठीक है, पर मंथ की बात कर रहा हूँ मैं। इसके अलावा अगर अन्य न्यायाधीश की बात की जाए तो जो सुप्रीम कोर्ट के अन्य न्यायाधीश होते हैं जितने भी, ठीक है, तो उनकी अगर सैलरी की बात की जाए तो फ्रेंड्स वो कितना कमाते हैं? दो लाख पचास हज़ार, ठीक है। जैसा कि आपको मैं वीडियो में देख पा रहा हूँ ये अन्य न्यायाधीश हैं, उनकी सैलरी कितनी होती है? दो लाख पचास हज़ार। वैसे ही अगर हम नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट बात करते हैं उच्च न्यायालय, मतलब कि जो हाई कोर्ट होते हैं, जैसे हर स्टेट में अलग अलग होता है। अगर मैं मध्य प्रदेश की बात करूँ तो मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट जैसे है जबलपुर में, ठीक है, तो वहाँ के जो चीफ जस्टिस है, मुख्य न्यायाधीश है, तो मध्य प्रदेश की बात करूँ तो अजय कुमार मित्तल हैं। वैसे हर स्टेट के अलग अलग हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस होते हैं। तो इनकी अगर सैलरी की बात करूँ तो ये कितना कमाते हैं, दो लाख पचास हज़ार। याद रखिएगा, चीफ जस्टिस हाई कोर्ट की बात कर रहा हूँ। इसके पहले मैंने सुप्रीम कोर्ट की बात करी थी जो दो लाख अस्सी हज़ार कमाते हैं और हाई कोर्ट के दो लाख पचास हज़ार। इसी प्रकार हाई कोर्ट के अन्य न्यायाधीश की अगर मैं बात करूँ तो कितना कमाते हैं, तो फ्रेंड्स या हाई याद रखिएगा, हाई कोर्ट के जो अन्य न्यायाधीश है वो दो लाख पच्चीस हज़ार कमाते हैं पर मंथ, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ मुख्य चुनाव आयुक्त, जिसको चीफ इलेक्शन कमीशन भी बोलते हैं, और इस टाइम पे कौन है, तो इस टाइम पे जो भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त है सुनील अरोड़ा है। इनकी सैलरी कितनी होगी, तो इस इनकी सैलरी भी दो लाख पचास हज़ार है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, मतलब कंट्रोलर ऑडिटर भी बोलते हैं, तो इस समय भारत के कंट्रोलर ऑडिटर कौन है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, तो ये है राजीव महर्षि, जिनकी सैलरी कितनी है इस टाइम पे, इनकी सैलरी है दो लाख पचास हज़ार। ये सातवां वेतन लागू होने के बाद की बता रहा हूँ सैलरी, ठीक है, जो कि वर्तमान समय में है। नेक्स्ट अगर हम बात करें सांसद, मतलब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, जो कि हर अलग अलग सिटी से होते हैं, जैसे यहाँ पर मैं बात कर लेता हूँ अमित शाह की, ठीक है, जो कि गृह मंत्री है। वैसे ही हम राजनाथ राजनाथ सिंह और भी निर्मला सीतारमण और भी जितने parliament member member of parliament है, उनकी सबकी अलग अलग होती है, ठीक है। मैं अगर अमित शाह की बात करूँ तो इनकी सैलरी होती है पर मंथ एक लाख की। वैसे ही हर पार्लियामेंट की अलग अलग होती है सांसद की, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं मुख्यमंत्री, जो कि चीफ मिनिस्टर होती है। तो फ्रेंड्स ये स्टेट वाइज अलग अलग होती है, ठीक है। जैसे मैं आपको यहाँ बताता हूँ, तेलंगाना स्टेट के जो सीएम है वो पर मंथ कितना कमाते हैं, तो चार लाख दस हज़ार। दिल्ली की बात करूँ तो चार लाख, उत्तर प्रदेश की बात करूँ तो तीन लाख पैंसठ हज़ार। इसी प्रकार हर स्टेट के जो सीएम है, मुख्यमंत्री है, उनकी अलग अलग सैलरी होती है। याद रखिएगा, कई लोगों को नहीं पता है ये, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर आपको आज वीडियो अच्छा लगा हो, ठीक है, और आपके लिए फ़ायदेमंद और आपके लिए नॉलेजेबल हो, तो चैनल को लाइक कीजिएगा। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि नॉलेजेबल वीडियो था, कई लोगों को सैलरी के बारे में नहीं पता है, ठीक है। तो मिलते हैं ऐसे ही और भी इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। ऑल द बेस्ट. और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।